नमसे दोस्तों आप सब का स्वागत है एक और ने व्लॉग में दोस्तों आज हो गया एक बड़ा कांट की भाई को सूबे जाने का था जॉब पे गाड़ी लेके कार लेके और गाड़ी हुई नहीं स्टार्ट तो अभी मैं जस्ट फ्री हुआ हो तो मैं भी आया देखने के लिए तो दोस्तों देखिए अभी जो अपना डिस्प्ले उसके उपर यह ऐसा सिंबॉल आ रहा है तो ऐसे कार लॉक वाला सिंबॉल आ रहा है तो अभी पता नहीं चल रहा है कि क्या प्रॉब्लम है तो देखते हैं अभी जाके मेकनिक को मिलते हैं तो मैंने थोड़ा बहुत चेक भी कर लिया बोनट खोल के कि चुवे ने कुछ काटा वगरा तो नहीं है क्योंकि मुझे ऐसा डाउट आ रहा है मतलब गाड़ी का सब तो पेट्रोल वगरा मतलब डिस्प्ले लाइट वगरा सब चालू है ए एरे को डिस्प्ले वगरा लाइट वगरा सब दिखा रहा है उसके बाद यह लाइट भी चल रहा है हौन एक्टिव है बट दूसरी चीज है कि यह जो सेंजी का जो गेज है उसमें कुछ भी नहीं दिखा रहा है तो शायद चुवे ने भी कुछ केबल काटी हो सकती है मुझे मुझे दीखी तो नहीं लास्ट टाइम जब हुआ था सीन तो में वह दीख रहे थे सामने से चुवे ने आखे कांट किया करके बट आज थोड़ा डाउट फिल होप कर तो बड़ा कुछ काम ना निकले और एक दो देखते हैं मेकनिक को मिलते हैं और कल राज से इतना ज्यादा बारिश हुआ है तो आज मैं आने वाला ही तर शेल्फ देने के लिए बट देखो ऐसा कांट हो गया बारिश और गाड़ी के साथ कांट हो कभी भी कुछ भी हो सकता है बारिश में कि मेरा एक्टिवा वगरा भ करता हूँ नमसे दोस्तों आप सब का स्वागत है जो आपने अभी तक जो वीडियो देखा था कल में ने शूट किया था कड़ टाइम ना होने के कारण में मतलब काम पूरा कंप्लीट नहीं कर पाया बट मेरे नियर बाय जो मेकनिक के उनको में ने दिखा है जो प्राबलम तो वह मतलब चीज खराब होई रहेगी तो आप दोनों में से टेस्ट करवा लो और नया डाल दो या फिर आप लया लेकर में डाल दूंगा उसके लिए आपको आरसी बुक का कॉपी लेकर जाना पड़ेगा तो चेसी नंबर चेक करके आपको सुजुकी वाला ही दे देग है किसी और के पास नहीं जा सकते हैं तो अभी दिक्कत ऐसे है कि यहां पर जो सॉफ्टर डार के चेक करने वाला है मैं कोई यहां नियर बाई नहीं है वह यहां से तीन-चार किलोमेटर लंबा है मतलब गुवंडी में तो इतना गाड़ी टो करके लेकर जाना हो गरा भारी ही देगा तो पहला में जैसे ही एक्टिवा से जाके चेक कर लेता हो कि उनको कुछ समझ में आता है क्या बता देगा वैसे भी जो प्रॉब्लम में तो सॉल्ट करना ही पड़ेगा और यहां का मेकैनिक भी बोला है मैं यहां पर कर दूंगा काम आपका आप जस पार्ट लेक कर रहती है तो अभी जाता है और जो कुछ भी होता है वो सब मैं आपको शेयर करूंगा तो दोस्तों अभी में वापस आ चुका हूँ तो मैंने गुवांडी में चत्रपति शिवा जी महारा सरकल है वहां पर ओला शोरूंग के जस बाजू में मजर भाई का गराज वहां से में मेकनिक को लिखे आया हूँ यह भाई का नाम है चंदन तो यह अभी चेक कर रहे है और आइपैड से कि अपनी गाड़ी का कभी की है कि दोजर नौ नौ यह नंबर है गया नहीं यह बता रहा है काम किया साली इस्ट्री में फूल गंबर कि अपर सब्सक्राइब का थोड़ी नहीं है तो दोस्तों दो प्रोब्लम दिखा रहा है एक मोबलाइजर का जो चावी का इश्यू है और दूसरा चीज लेप साइट अटायर के सब्सक्राइब केबल चुवे ने काटा या खराब है कि रवे डालेंगे तो अच्छा रहे गागे अधर प्लस है नहीं है प्लस ही यह उतना ही मूटा शी थिरेट और उतना चोटा शी बस वह जाए तो जाए तो जाए आर टाइमिंग में बंद रहेते है आडवर वाला मारा है अ अ पोटो लेए गया कि आए आएडास ही जाए बीना निकाले हुँँँँँआ है तो दोस्तों देखो यह दिखिए उसका नंबर तो यह नंबर भेज के हमें ओडर लेना देना पड़ेगा पार्ट मंगाने के लिए कि अब आइस का टाइम है ना इसी को काट लिया दा लड़के को आज देखा गावैं कि अदर यह करूं कि अ में लिफ्ट में डालो गया थाहर तो पता जलेगा कि अजरे काटावा आगे आगे अगे जॉइन करना बुटेगा कि आख कर दे कि अखुआ है लेकिन इस देखो चुवे का यह बाल लगता है इस पुरा बाल है चुवे का इस पुरा बाल है चुवे का पुछ फाइदा नहीं है तो दोस्तों बड़ी मुश्किल से चुवे ने काटी हुई केबल मिली है तो अब उसको जॉइन कर रहे है भाई पेडे के चुवे ने छोड़ी हुई निशानी है बोनट में उपर नीचे सब जगा पर उस चुवे के बाल चिपके हुए है तो दोस्तों अभी बज्जे है दस चार घंटे के गैप के बाद एक पार्ट उनको मिला तो खुद ओनर आया है लगाने के लिए अज़र वाए तो अभी वो पार्ट लगा रहे है डाडी को और एवियास का प्रॉब्लम है वो भी सौल हो चुका है तो दोस्तों यह इमोबलाइजर जो वेरी इंपोर्टन पार्ट जो गाड़ी के स्टेरिंग में लगता है यह लगने से मतलब आपकी गाड़ी चोरी नहीं हो सकती वो डूबलिकेट चावी वगरा जो यूज की जाती है वो लगाएंगे तो एक पार्ट के बज़े से आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी उसको ओरिजिनली चावी लगानी पड़ेगी तो एकदम इंपोर्टन पार्ट है दोस्तों तो दोस्तों फाइनल एक काम तो हो गया है और वह भाई ने ओडर देने के चार-पाच घंटे के बाद वह पार्ट आया फिर उसने रात में लगवा दिया मैंने रिक्वेस्ट किया तब मैं तो कल सुबह बोल रहा था तो मैंने आज रात में लगवा दिया क्भी वापस काम अभी हो जाएगा और दूसरा चीज़ अभी में खर्चा कितना हुआ हो बताता हूं जो पाड गया था उसको इमोप्लाइजर बोलते हैं जो मैंने आपको दिखाया है वो पंद्रा सो रूपे का नया भी आता है और सेकेंड एंड उसने मतलब अभी जो लगाया मैंने वो से दो तीन जगह पर ट्राइक किया तो लोग बूल रहे थे कि मिलना थोड़ा मुश्किल है आपकी गाड़ी पुरा नहीं है तो फिर अभी ऐसे खड़ी करूंगा तो इतना जोर से बारिश हो रहे है कि चुआ वगरा भी कुछ कांड ना करवा दे गाड़ी खड़ी रहेगी तो एक दो दोस्ते उससे सजीशन लिया वह बोला लगवा दे अभी क्या करेगा इमर्जंस में तो फाइनली लगवा दिया तो उसका फंद्रासो रुपए चार्ज वो पार्ट का हुआ और लगाने का उसने बार्रासो रुपए लिया और लगा के दिया अभी गाड़ी एक मुझे महेंगा गी रहा है कि बरहबर ही रेट वगर आप प्लीज वीडियो देख रहें तो कमेंट करके जरूर बताना क्योंकि टूविलर का कुछ भी रहेगा तो अभी इतना साल से टूविलर चला रहे तो सब नॉलेज है टूविलर के बारे में और बट फॉर्विलर के नया नया है तो फॉर्विलर के नया नया है तो कुछ आइडिया नहीं रहती है और टूविलर में ऐसा कुछ सेंसर वगरा नहीं होता है यह कैसा सॉफ्टर पर वर्क करता है यह पहली बार काम करवाया इसके लिए तोड़ा मन में डाउट भी ताकि ज्यादा पैसे दे रहे अब लगाने के पाद थोड़ा इसा लग रहा है ठीक है अब दो तिन दिन में और पता चलेगा और उने बोला भी अगर कुछ भी रहेगा तो मैं लगवा के दे रहा हो तो मैं करके दूंगा आपको उसमें वो टेंशन मत दीजे वह से भी आप नया भी पार्ट लेने जाओ होगे तो इतना दिन वेट करना तो पड़ेगा लेकिन उसका भी कुछ गैरेंटी नहीं है वो लोग पार्ट आपको देगे और चालू हुआ नहीं हुआ व आपकी जिम्मेदरी है तो बाई ने बोला तीन महीने तक कुछ भी रहेगा तो मैं कर दूंगा तो यह बाई का यह दोस्तों मिलते हैं एक और नय व्लॉग लेके तब तक के लिए बाई में प्रूंग प्रूंग बाई तक कि बूबस्तों मिलते हैं आपका यह बाई